बच्चों कचछा नौ के बच्चे दियान देंगे, कच्छा नौ आपका विषड है हिंदी, हिंदी में आज मैं काब्वी की शुरूआत करूँ गा, काब्वी में आपका पहला पाठ है कबीर, तो सबसे पहले आये कबीर के बारे में थोड़ा बहुत जानते हैं, थोड़ा ब माने बच्चों कासी जो आपके उत्तर प्रदेश में है कासी में इनका जनम हुआ था और ये भक्त काल के बहुत ही प्रश्ट कभी माने जाते हैं ये किस काल के कभी है भक्त काल के जब आप से कोई कोशन करे कि कभी दास किस काल के कभी है तो आप बताईएगा कभी दास जी भ स्वामी रामानंद और पतनी का नाम लोई था पतनी का नाम क्या था लोई इनके दो संताने थी एक पुत्र और एक पुत्री पुत्र का नाम था कमाल और पुत्री का नाम था कमाली बहुती सरल है कमाल और कमाली इस दो संताने कबीरदाज गिती और बताना शहूंगा कबीरद प्रथम से समाज को सुधारने का बार्छ किया था है। इनिका दोहा जो आपको पहला पाथ है शाक्षी की सुरुआद करते हैं। प्रतम दोहा है बच्चों सत्गुरु हमसुरी जिकर एक काह प्रशंग बरस्या बादल प्रेम का भीज गया शब अंग। सत्गुरु हमसो रीजिकर एक कहा प्रशंग बरस्याबादल प्रेम का भीज गया सब अंग बहुत बढ़िया बात बताई गई ये कबीरदाज जी ने बताया है कबीरदाज जी कहते हैं कि हमारे सच्चे गुरु जी ने मुझ पर प्रशन होकर मुझ से एक ऐसी बात कही हमारे सच्चे गुरु जी ने मुझ पर प्रशन होकर मुझ से एक ऐसी बात कही कि प्रेम रूपी वर्षा हुई उनकी बातों में प्रेम रूपी वर्सा हुई और उस प्रेम रूपी वर्सा में मेरा अंग अंग भीज गया हमारे सच्चे गुरुजी ने मुझसे एक ऐसी बात कही कि प्रेम रूपी वर्सा में मेरा अंग अंग भीज गया यह नहीं कि अंग अंग भीग गया समझे न अब दूसरा दोहा समझे राम नाम के पटतरे देबे कव कच्छुनाहिं समझे का ध्यान से पिर से समझे राम नाम के पटतरे देबे कव कच्छुनाहिं क्याले गुरू संतोसिये हौसरही मनमाहिं अब इसके अर्थ को समझे इसके भाव को समझे तबीर दाजी कहते हैं कि राम नाम के समान जब आप राम का नाम लेते हैं राम नाम के समान देने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है राम नाम के समान कोई भी वस्तो देने के लिए मेरे पास नहीं है क्या ले गुरु संतोसिये होंस रही मनमाए इसलिए मैं ऐसी कौन सी चीज दूँ मैं ऐसी कौन सी चीज अपने सच्चे गुरु जी को दूँ जिने अच्छा लगे जिनको शुकून मिले जो मुझ पर खुश हो जाएं यही पीड़ा मेरे मन को सताय जा रही है यही कष्ट मेरे मन को सता रहा है फिर समझ लिजे कभी दाजी कहते हैं कि राम नाम के समान देने के लिए मेरे पास कोई वज़तु नहीं है क्योंकि राम नाम से बढ़ा क्या है भीया राम नाम से बढ़के कुछ भी नहीं है राम नाम के समान मेरे पास देने के लिए कुछ भी नहीं है क्या ले गुर सन्तोसिय मैं ऐसी कौन से चीट अपने गुरु जी को दे दूँ जिसे उन्हें बहुत प्रशन हो जाएं वो खुश हो जाएं यही पीड़ा मेरे मन को सताय जा रही है बच्चों कभी-कभी ऐसा होता है जिसे आप बहुत प्री मानते हैं जिसे आप अपना बहुत अच्छा समझते हैं अगर उनको देने के लिए कभी आपके मन में कोई रादा होता है तो मन तमाम चीज़ों पर जाता है मैं ऐसी कौन से चीज लूँ जो हमारे बहुत ही प्रे हैं इनको दूत हमारे उपर खुश हो जाएं आपके मन में ये पीड़ा सता ती है कि नहीं सता ती है जैसे माल लेजी आपके गुरुजी हैं आप गुरुजी को जनम दिन पर कुछ देना चाहते हैं तो आपके मन में आएगा ये वाली कलम देदें वो वाली कलम देदें ये बक्षीज देदें वो बक्षीज देदें कि हमारे गुरुजी हमारे पर खुश हो जाएं नहीं नहीं इसको दूँगा तब कुस हो जाएं नहीं नहीं इसको दूँगा ये सारे चीजे मन में आती हैं वैसे ही कभी दाश जी ने लिखा है अगला दोहा देखिए लाश्ट उसके बाद अगले दिन पढ़ाएंगे ग्यान प्रकास्या गुर मिल्या सोजिन भी सर जाए जब गोबिंद कृपा करी तब गुर मिल्या आए फिर से समझे बच्चों ग्यान प्रकास्या गुर मिल्या सोजिन भी सर जाए जब गोबिंद कृपा करी तब गुर मिल्या आए कितने बढ़िया बात बताएं हैं इस दोहें में गुरु जी कहते हैं कि हमारे अंदर ग्यान का उजाला फैलाने के लिए ग्यान का प्रकाश फैलाने के लिए हमें कौन मिला हमें हमारे गुरु जी मिल गए हमारे अंदर ग्यान का प्रकाश फैलाने के लिए यानि हमारे ग्यान को प्रकासित करने के लिए हमको हमारे गुरुजी मिल गए फिर क्या हुआ सो जिन भी सर जाए इसलिए हमें अपने गुरुजी को भुलाना नहीं चाहिए क्योंकि उन्होंने हमारे अंदर ग्यान को प्रकासित किया हमें ग्यान दिया हमें जागरू किया हमें सिखाया इसलिए हमें गुरु जी को भुलाना नहीं चाहिए सोच जी ने भी सरजा इसलिए हमें गुरु जी को भुलाना नहीं चाहिए जब गोबिंद कृपा करी तब गुरु मिलिया आए ऐसे हमको साधार्णत यहां गुरू जी नहीं मिल गए जो हमको ग्यान दे रहे हैं जब गोबिंद कृपा करी तब गुरू मिलिया आए जब गोबिंद यहनी जब इस्वर ने मुझे पर कृपा किया जब इस्वर ने मुझे पर कृपा किया तब ही हमको हमारे गुरू जी मिले जब भगवान ने मुझे पर कृपा किया भगवान ने ऐसी कृपा की मुझे पर तब जाके इस तरह से हमें गुरू जी मिले तब ऐसे गुरू जी हमको मिले तो बच्चों आज बस इतना ही अगले दिन का च्छानों के बच्चे तयार रहेंगे अगले दोहे के लिए धन्यवाद